नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की पैंटाकाइन DSR कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है. पैंटाकाइन DSR कैपसूल को कैसे लेना चाहिए? और Pantakine DSR Capsule की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं? Pantakine DSR Capsule पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करता है Pantakine DSR Capsule का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खती डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर Pantakine DSR Capsule का उप्योग किया जाता है Pantakine DSR Capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ज से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्थ को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Pentakine DSR capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो, इसलिए आपका Dr. Pentakine DSR capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा Pentakine DSR capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी किया जाता है Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है Pentakine DSR एक brand name है Pentakine DSR capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है Pentakine DSR capsule के अंदर salt composition pentoprajol और domperidone होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम discuss करेंगे कि Pentakine DSR capsule की वज़से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Pentakine DSR capsule की वज़से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Pentakine DSR capsule की वज़से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुमें सूखापन, सिर्दर्द, शरीर की मासपेसियों या जोरों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्त होने की समस्या हो सकती हैं इसके अलावा Pentakine DSR capsule की वज़से कुछ व्यक्तियों में Cubs की समस्या भी हो सकती हैं लंबे समय तक Pentakine DSR capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Pentakine DSR capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B, 12, कैलशियम, आईरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Pentakine DSR capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार Pentakine DSR capsule को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है Pentakine DSR capsule की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब Pentakine DSR capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Pentakine DSR capsule को ले रहे हैं तो आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि Pentakine DSR capsule को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Pentakine DSR capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं Pentakine DSR capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए Pentakine DSR capsule की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Pentakine DSR capsule को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या Pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं Pentakine DSR capsule को ले सकती है या नहीं वैसे Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Pentakine DSR capsule का सेवन करना recommended नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Pentakine DSR capsule को लेने की सला दे सकता है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Pentakine DSR capsule को नहीं लेना चाहिए